दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अगर आप फ़ोन पे यूज़ करते हैं और अपने फ़ोन पे फ़ोन पे अकाउंट में आपने कोई भी Bank Account को यहाँ पे link करके नहीं रखा है और या फिर आपके पास कोई पर्सनल Bank Account नहीं है, तो आप phonepe वॉलेट में phonepe वॉलेट में कैसे जो है आप टॉपअप कर सकते हैं। यानी अगर आप चाहते हैं अपने phonepe वॉलेट में पैसा ऐड करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं विदाउट फ़ोन यहाँ पे phonepe में Bank Account Link किए। तो चलिए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक तो कीजिएगा ही, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा करके यहाँ पे एक घंटी का आइकन आएगा, इस पर क्लिक करके आपको ऑल पे क्लिक कर देना है। अगर आप फ़ोन पे डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ पे, तो वीडियो का जो टाइटल है आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक link मिलेगा download phonepe, आप यहाँ से भी कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली प्ले स्टोर। तो सिंपली क्या करना है, अपने फ़ोन पे phonepe वॉलेट में पैसा ऐड करने के लिए आपके पास तो यहाँ पे कोई Bank Account को link करके नहीं रखा है, तो अनदर Bank Account से link करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है कि आप माई मनी के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे Bank Account के नीचे में आपको एक phonepe का लोगो मिलेगा जिसमें लिखा हुआ है यहाँ पे phonepe वॉलेट। तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा पहले से जो बैलेंस है वो जीरो जीरो है, लो बैलेंस शो कर रहा है। और सिंपली उसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पे एक एंटर अमाउंट करके आपको देखने को मिलता है। तो आपको जितने रुपये भी आपको अपने phonepe वॉलेट में ऐड करना है पैसा, तो आप सिंपली यहाँ से एंटर अमाउंट करेंगे और उसके बाद आप नीचे स्लाइड करेंगे तो देखेंगे आपको यहाँ पे यूपीआई का एक ऑप्शन मिलता है जिसमें कि आपको बताया जा रहा है ऐड Bank Account करने के लिए। तो यहाँ पर हमने Bank Account को ऐड करके नहीं रखा है और मान के चलिए कि कैसे जो है कि आपको एक अनदर Bank Account से ऐड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं किसी भी अनदर Bank Account से। तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, देख सकते हैं उसके यहाँ पे एक डेबिट कार्ड का ऑप्शन आपको मिल रहा है, फिर क्रेडिट का कार्ड का ऑप्शन मिल रहा है। तो हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे एक डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे। जिस भी अकाउंट से पैसे आप ऐड करना चाहते हैं अनदर, तो सिर्फ उस Bank Account का यहाँ पे आपको आ, यहाँ पे एटीएम कार्ड डिटेल आपको एंटर करना है। यहाँ पे कार्ड नंबर हो गया, फिर आपका कार्ड किस मंथ में कौन से साल में एक्सपायर होने वाला वो आपको डिटेल यहाँ पे फिल करना है। फिर आपको यहाँ पे सीवीवी कोड आपको एंटर करना है जो कि एटीएम कार्ड में बैक साइड में होता है। चलिए हम सारा डिटेल यहाँ पे एंटर कर लेते हैं। यहाँ पर हमने कार्ड नंबर, कार्ड की एक्सपायरी सीवीवी एंटर कर दिया। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं टॉप अप वॉलेट। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो जो एटीएम कार्ड है उस Bank Account में जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल है उस पर एक ओटीपी जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे ओटीपी भी एंटर करना होगा। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, यहाँ पे प्रोसेसिंग में है और यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली पेमेंट पेज में हम आ चुके हैं। तो रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी हम चेक कर लेंगे या जिस अकाउंट का होगा। तो चलिए हम यहाँ से ओटीपी देखते हैं आया है कि नहीं हमारे पास। जो ओटीपी यहाँ पे रिसिप्ट हुआ था बैंक ओटीपी सिक्स डिजिट का, वो ओटीपी हमने एंटर कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबमिट के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया।
और यहाँ पे देख सकते हैं wallet top up ten rupees successfully हो चुका है मेरा। इसके ऊपर डन के ऊपर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं मेरा यहाँ पे टेन रुपीज़ ऐड हो चुका है। तो इस वीडियो में मैंने बताया कि अगर आपने कोई Bank Account Link करके नहीं रखा, आपके पास एक अनदर Bank Account है, उसका डेबिट कार्ड है, तो कैसे आप विदाउट बीइंग phonepe में link किए बैंक Bank Account को वॉलेट में मनी ऐड कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को subscribe, इस वीडियो को शेयर, और अगर अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा तो आप कमेंट कीजिए, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।